वेल्कम दस्तों मैं उपधीप आज मैं बातने माला हूं हमारे फोन जो बहुत ही जब नया करें थे तो बहुत ही फास फास से यूज करते और थोड़ा दिन हो जाता है तो थोड़ा स्लो हो जाता है तो यह क्यूं होता है और कौन-कौन चीज का आपका ध्यान रखना चाहिए यह सारे बात लिश्कस्टर बात करेंगे इस वीडियो यह सबसे पहले बात करते है एप की जो हमारे फोन में बहुत सारे जो एप्लिकेशन दोर का ना दिना जाता है इसका थोड़ा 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 तोऱ्ा घर करके बाड़ता है इसका कुछ application का MB भी बढ़ जाता है जैसे 5 सल पहले की बात करें तो Facebook बहुत ही छोटा MB का app था फिर धिरे बढ़ने लगा तो इसी तरह से app जो है वो थोड़ा बढ़ा हो जाता है उसमें कुछ नया फीचर एड़ होता है जो application बढ़ा बनाते हो भी बहुत सोचके बनाते हमार graphics अच्छा होता है इसी बाज़े से जो developer है जो app developer है वो processor के recording इसको update करके upload कर देता है इसी लिए हम थोड़ा देखते है जो phone अगर थोड़ा पुड़ाना हो जाए phone बहुत ही slow हो जाता है शीप एही reason नहीं है बहुत सारे reason होते है जिसके बाज़े से phone slow होते है बट एक major reason है जिसके बाज़े से हमारा phone slow होता है आगे की बात करें तो software phone का जी OS software इसका भी बहुत सारे update आता है पहले आप देखेंगे जैसे कुछ था लॉलिपॉब, मास्मेलो, पाई और आगे जाके और भी नयान है जो version इसका update होगा इसके बाज़े से भी बहुत ज्यादा effect करते है जैसे इसको भी पाता है जो latest market management technology है उसके recording ही यह मतलब software को update करते है करके हमारे जो software update आता है इसको 100% हमें use करना चाहिए या एप का जो update आता है हमें use करना चाहिए जो भी update आता है हमें install करना चाहिए अगर आपडेट नहीं आते है तो security reason में बहुत सारे चीज़ loophole हो सकता ह है और हमारे phone का privacy compromise हो सकता है इसी बादे से हमें यह जो अपडेट आते हमको install करना चाहिए बहुत सारे जो phone में देखा गया था तो जो Android में तो यह सारे problem नहीं है बट हाली में कुछ दिन पहले iPhone का एक leak सामने आया था जो पूराने हो जाता है दो साल या दो साल के आसपास जो पूराने हो जाते है उस पर अलग तरीके से update डालते है जिसको जिसके बादे से अगर आपके पास iPhone है तो तो slow हो जाता है इसी बादे से बहुत सारे जो customer था Apple के उपर घुसा हो गया या फिर बहुत सारे जो government था उसने भी थोड़ा बहुत case किया Apple के उपर case किया था और फूल प्रोसेस में अगर phone को चलाएगा तो कुछ गरबर हो सकता है इसलिए उसने किया था बट जो भी करते है जो भी किया था सही है बट सबको पहले से जानाना जोरूरी था नहीं किया इसी बादे से उसे fine बढ़ना पड़ा इंडिया में fine नहीं बढ़ना पड़ा जो European ब वह भी डाउनलड कर लिया सारे डाउनलड करके राख देते उसमें से कुछ अन इंस्टोल कर देते और कुछ phone में रह जाता है अगर कोई application बहुत दीन से हमारे phone में रहता है उसके बादे से भी हमारे performance पे थोड़ा आसर पड़ता है माला बैग्राउंड में थोड़ा बहु ज़्यादा एफिक करते हैं जैसे हम जब नए हैं फोन करें बहुत सारे फोड़ा खीशते खीशते जाते जिसका जितना बड़ा दोड़े जिए वह फोड़ो खीशता है फोड़ो वीडियो और वासब में यह आग्या है फोन भड़ जाता एक्दम से उसमें अगर मेमोरी उ उसको सार्च करके हम निकलते हैं तो वह फोड़ो पूरे चीज को process करना पड़ता है वह background में होता है बट उतना ज्यादा हमें मनला हमको पाता नहीं चलता पर्ट उसे अगर कोई चीज हमें चाहिए या एक फोड़ो को पूरा सवारे फोड़ो को process करना पड़ता है को खाली कर दीजिए और फोन को यूज करते हूँ उसके हिसाब से आप देखिए स्टोरेज को थोड़ा होसा के तो आपने लैक्टॉप पे बैक अप राट लीजिए आफिर अलग से एक्स्टरनेल हार्ट डिस राट लीजिए जहां पर आप स्टोरेज कर सकते हैं इस सब और पोसेसर कस होसता है इसमें बहुत ज्यादा ऐसे ही ही तो इसका फूलला फूल से पमोझेंस में अर्वी ज्याधा ही जाएगा इसे जलता नहीं है जब 2 साल मेंश्जा हो जाता है तो दो सांधा जिखा जाता है गहीं करना बैटरी का चेंज कर लीजिए या फी्या दक तो नॉर्मली फोन को किस भी फोन को चेंज करने का टाइम आ जाता है तो अगर आप लॉंग टाइम तक आपको फोन यूज करना है तो आपको ये सारे चीज़ का ध्यान रखिए और आप से यूज कीजिए I hope बेटर पॉफोमेंस आपको बेटर पॉफोमेंस मिलेगा वीडिय कर सकते है थैंक यू थैंक यू बहाजी